जहीं दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल लेटेस्ट लर्ण फार्मेसी में हम पढ़ने फार्मा कोगनोसी की थाड यूनिट जिसमें जो हमारा टॉपिक चल दा वो था टाइपस आप दे कल्चर तो पिछली वीडियो में टाइपस आप दे कल्चर में कैलस कल्चर एंड मैंने एक के बारे में तो बीडियो के पर मतलब होता है तो कल्चर का मतलब क्या तब हम समझ में आया तो कल्चर क्या है लेंग्वेज में समझे कि जब आप किसी प्लांट के एक पार्ट को काट देते हैं और उसको आपको ग्रोथ करनी होती है दूसरा प्लांट बनाना होता है तो आपको एक मीडियम क्या होए सकता पड़ती है जिससे कि उसका ग्रोथ अच्छे उसे हो जाए और उसमें उसको क्या क्या मिले हार्मों मिल जाए ग्रोथ लेटर मिल जाए जिब्रालिस मिल जाए जिसके करण वह अपना एक टीसू से ले करके मतलब एक प्लांट के एक करेंगे तो आपको एक बड़ा सा पेड़ बना कि देदेगा तो उसी को करता है कल्चर जैसे हम अपने घर में रहते हैं तो हमारे घर हमारे लिए क्या है कल्चर हमको यहां पर सोने से लेकर खाने तक की सारी सुब्धाय मिलती है तो यह हमारा क्या हो गया हुँमन कल्चर हो गया ठीक है तो हमने पिछली वीडियो में कल्चर के बारे में पढ़ लिया था करें तो उसमें हमने क्या किया था उस प्लांट के एक टीशू को निका रहा था लेकिन अब इसमें क्या करेंगे टीशू के अंदर से हम सेल को निका लेंगे देन उसको हम किसी nutrition medium प्रवाइड करेंगे या अगार medium या हम nutrient broth medium देन उसको जर्मिनेट करेंगे तो सेल कल्चर रिफर्स टुदा टेक्निक इन्विट सिंगल सेल मतलब एक सिंगल सेल जिसको क्या करते हैं एक्स प्लांट से आइसोलेट करते हैं एर अड़ेट टु फ्लास्ट कंटेनिंग लिक्विड मीडियम एंड देन एगिटेट टु अलाव एरिये सन एंड सेल डिवीजें तो अगर आपको इसका मतलब इस तरह से समझना है आपका उसका दाएफ प्लांट करवे प्लांट ही यह आपको यृति प्लांट निकाल लियूट मेडियम इसको क्या करेंगे लिख बेच करवे और और इंकूबेट करने के बाद उसमें आपको aeration, aeration क्या होता है? हवा, उसमें हवा भी आपको cross करने क्योंकि उसको oxygen की भी आप सकता होती है, ठीक है? तो oxygen की आप सकता है, कि उसमें aeration करा देंगे, मतलब उसके बीच में कुछ हम oxygen डाल देंगे, या हवा आती जाए, बाहर जा आपी रहे, तो ऐसी हम medium वहाँ पर बनाएंगे, तो medium and then agitated to allow, agitated का क्या मतलब होता? एक अथा हो जाना, to allow aeration, मतलब oxygen की आप समझ लेते कि aeration वहाँ पर होने लगे, मतलब oxygen की लिए होने लगे and cell dispersion, और cell क्या हो जाए? और जब cell हमारे एक गुच्छे में बन जाएगी, तो वह उतक बन जाएगी, मतलब tissue बन जाएगी, tissue से हमारे organ का निर्माड होगा, plant के organ से हमारे एक पूरे fully developed growthful plant का निर्माड होगा, ठीक है? तो हमारे इसमें कुछ टाइप से culture होता है, तो पहला क्या है? सिंगल सेल कल्चर, तो सिंगल के मतलब आप समझ रहे हैं कि मतलब अकेला, ठीक है, the clone of single cell culture produced by mitosis and should be identical to parents in all aspects, देखे, अब यहाँ पर एक word है clone, तो जैसे आप WhatsApp चलाते हैं, तो WhatsApp का क्या करते हैं, आप clone करते हैं, मतलब उसको क्या देते हैं, एक दूसरा रूप दे देते हैं, बट जैतने function रहेंगे सारे उसी तरीके से, जैसे आप WhatsApp चलाते हैं, तो आपको WhatsApp को clone कर दिया, तो लेकिन clone तो हो गया, लेकिन उसमें ये मतलब पहले का, जैसे आपने पहले account xxx number से बना हुआ है, तो दूसरा जब आप clone करेंगे दूसरे WhatsApp में, तो आप yyy number से बना देंगे, लेकिन होगा क्या, कि जैसे message भेजोगे double tick इसमें भी दिखाएगा, message भेजोगे double tick इसमें भी दिखाएगा, मतलब जो इसकी software होगी, वो एकदम से होगी, खेवल इसमें आपका number चेंज होगे जाएगा, तो उसी परकार से आप इसमें क्या करते हैं, कि जो clone of the single set, मतलब हम सूत्री विभाजन, मतलब cell division का एक part होता है, and should be identical to parent cell in all aspects, और फिर उसको हम क्या करते हैं, उस parent cell से, मतलब उसका क्या करेंगे, parent cell से हम दोनों को match कराएंगे, कि match खा रहा है, कि नहीं खा रहा है, अगर match खा गया, तो अच्छी बात है, नहीं खा गया, तो हम फिर से उस single cell का isolation करेंगे, तो single cell culture में होता क्या है, कि हम किसी एक father plant से cell को निकालते हैं, उसको फिर हम clone बनाते हैं, मतलब एक नया रूप देते हैं, then उसको हम incubate करते हैं, किसमें nutrient medium में है, ठीक है, तो isolated cell can be clone using, आब बताई, मतलब यह समझे कि जो cell होता है, उसको isolate, मतलब आइसोलेट त हैं, तो पहली विदी क्या है, filter paper, raft, nudge, tissue, culture, tissue, technique, यह आपकी एक technique है, ठीक है, तो इसमें क्याते क्या है, आप filter paper ले ले लेते हैं, और उसको callous से मतलब जैसे देखें, callous है, इसे आपका cell aggregation ऐसे ऐसे form कर गया, तो इस पर आप क्या करेंगे, जो filter paper होगा, filter paper से आप इसको मतलब इसको पूड़िया में लपेड देंगे, then क्या करेंगे, so it absorbs the nutrient from the callous, तो वहाँ पर यतने भी आपके liquid medium होगे, वो callous में जो उपस्तित होगे, वो filter paper के द्वारा absorb कर ले जाएंगे, then क्या होगा, and iso data cell is placed on this arrangement over the filter paper, आप क्या होगा, जब उसमें से सारे nutrients निकाल ले ज तो किस्मिस आपने रात को विगो दिया, उसके बाद आप फिर सुभा उसको उठे और उसको filter paper से, मतलब दोनों जैसे filter paper, यहाँ पर आपने किस्मिस रख दिया, और आप ऐसे पकड़का ऐसे इसको दबा देंगे, दबाने के बाद क्या होगा, कि जितने भी उसमें liquid medium होग और वो से आपको किसे filter paper पे मिल जाएगी, ठीक है, अब आते है, तो पहला क्या है, तो suspension का मतलब आप समझ रहे हैं, कि उसमें कुछ suspended particle होगे, the isolated cell growing suspension culture, मतलब जो आपने plant से cell को isolate किया है, उसको आप suspension culture में कैसे growth करेंगे, यह पढ़ते हैं, ठीक है, suspension culture is a type of culture in which, जिसमें होता क्या है, single cell और aggregate of the cell, मतलब या तो उसमें single cell होगा, या cells के गुच्छे होंगे, multiply in liquid medium, वो क्या करते हैं, liquid medium गया से nutrient broth होगया, तो क्या करेंगे nutrient broth में अपना cell division करेंगे, और multiply करते चले जाएंगे, और एक cell से आप क्या करेंगे, दो से दो से चार, चार से छे, मतलब बारा, बारा से चोविस, इसी तरह से वो क्या करते हैं, कि aggregate form कर ले जाएंगे, और उतक का निर्माड कर देंगे, टिसू का निर्माड होने के बाद, तो औरगन का निर्माड करेंगे, दें प्लांट का निर्माड कर देंगे, तो suspension culture मारे दो टाइप के होते हैं, एक batch culture होता है, एक continuous culture होता है, जैसे कि पिछले बार है, मैं microbiology में भी पढ़ाता कि batch culture का क्या मतलब होता है, कि उसमें हम nutrition medium को change नहीं करते, एक बार आपने nutrient broth बना होता है, कि हम पर दे, मतलब जो nutrient medium है, उसको पर दे चेंज कर देते, मतलब fresh nutrient medium उसमें डाल देते, तो क्या था मारा continuous culture, तो यह देख लेते है, batch culture किसे करते है, it is a close system, used to growing the cell to the plant, मतलब यह close system, एक बार आपने nutrient broth बनाया, उसमें आपने cell culture, मतलब cell को incubate किया, देन आपने उसक को तभी खोलेंगे, जब उस plant को आपको उसमें से निकालना होगा, there is no additional removal of content, उसके बाद उसमें ना तो कोई, मतलब किसी भी content का, चाहे हो nutrient medium हो, या कोई plant का पार्टी हो, ठीके उसमें आप कुछ भी या तो remove नहीं कर सकते, या तो add नहीं कर सकते, till end of the process, अंत तक जब तक batch culture, तो सिधा सिधा समझिए कि इस batch culture में होता क्या है, कि जो हमारे nutrition medium है, उसको उसमें हम plant extract को डाल देंगे, उसको ढखकन लगा के बंद कर देंगे, then जब उसको आपको मतलब उसमें से plant निकालना होगा, तभी आप उसको खोलेंगे, otherwise उसमें कोई भी ना addition करेंगे, ना उस उसमें क्या plant का growth होना start हो जाएगा, and continue to multiply until the neutral medium is get exhausted, और जब तक neutral medium आपका खतम नहीं हो जाएगा, तब तक उसमें cell division होता रहेगा, अब इसके भी हमारे चार फेज होते हैं, लाग, लाग, लीनेर, डिसलाइन, पांच फेज होते हैं, इसमें ठीक है, तो हमनें पिछली इसमें क्या होता है, cell division start ही होते है, मतलब जो cell की growth होती है, पहला part होता है, पहला stage होता है, cell division, वो इसमें start ही होती है, cell prepare to divide, मतलब इसमें division होने के लिए cell prepare हो जाती है, then exponential phase होता है, इसमें क्या होता है, rate of the cell division higher, इसमें nutrition medium के concentration जो है, या volume जो है, वो ज़्यादा होती है, और जब जब जादा खाना पाएँगी तो वह तंदुर्ष्ट होंगे तो अपना सेल डिविजन जल्दी से जल्दी करने की कोसिस करेंगी जो सेल डिविजन होता है लेकिन जो सल का साइड होता है वह बढ़ जाता है जैसे आप गर में पाच आदमी है ठीक है तो देली खाना बन यह कम हो जाएगा लेकिन आप खाखाके मोटे हो जाएगे लेकिन उसी परकार से जो प्लांट के से लो जाएगे उनका जो साइज होगा वो बढ़ जाएगा देना आता है डिकलिरेशन तो इसमें क्या होता है मतलब इसने क्या होता है selle का डीवीजन घड जाता है् er sal Asian के घता मतलब जब उसके पास data CAP रहे गए और जब उसके पास को दरैक्ट रहे गए नहीं कुछ खाने के लिए तो तो भीग्तो माँग नहीं पाएगा वो सीधी बात है कि मरना स्टार्ट हो जाएंगे मतलब भुक्मरी oveहापे पड़ जाएगी थे अब फिर सो जाते हैं फिर सुभा उठते हैं तो आप क्या करते हैं योगा करते हैं फिर इसनान करते हैं मतलब इसरी तेली आप फ्रेस ह होते रहेंगे इसी परकार से इस continuous culture में क्या होता है कि जो nutrition medium होता है उसको आप डेली बाई डेली चेंज करते रहते हैं इन continuous culture the media change with time to time for maximum cell division मतलब इसमें जो cell division होता है इसको maximum प्राप्थ करने के लिए जो इसका nutrition medium होता है आप उसको daily change करते रहते हैं time to time मतलब नयाज cell culture मतलब फ्रेस होगा ताजा होगा उसको आप time to time उसमें एड नहीं मतलब उसको मतलब पुराने वाले को बाहर निकालते रहेंगे और नए वाले को आप उसमें डालते रहेंगे ठीक है तो continuous cultures are carried in large scale using bioreactors मतलब जो continuous cell culture होते हैं वो इसे बाइयो रेक्टर ठीक है उसके बाद आता है प्रोटोप्रास्ट कल्चर तो प्रोटोप्रास्ट के मतलब आप समझे रहें कि जो प्लांट के सेल होते हैं उन्कों कहते हैं प्रोटॉप्रायश्ट कहते हैं तो प्रोटॉप्रायश्ट कंटेंड wrist की जब कमें हो जाती तो जब वाल की अपने अपने यूट्रफ का यूज कर पाएगा नहीं कर पाएगा तो इसमें भी कुछ में कुछि होती की कैसे इसको हमने बाटनी में भी आह्लम बढ़ पढ़ चुक है तो हमको सिधा समना कि प्रोटो प्रोटो प्लास्ट का यूज करके उस प्रत को हम झायं इंजाई मेटिंगे हैं इसलेशर केला कहते हैं देन अर्व प्रोटो प्रोचिजर को कहा हुए सब्सक्रांब और यंचा प्रेक्ष्ट करें हैं तो आप क्या करेंगे इसम Weird Listener को शुद्र कर लेंगे इसने को शुद्र कर लेंगे इस चूच फिर प्रस्पूलाइब कर देंगे तो ऋषिज प्राज्मो लाइब जाएका यह अप्र gjización मिचना आफिके क् kicking अंदर यह क्या हमारा नुटिकलिasi अब इसके इस से आप क्या करेंगे प्रोटो प्रॉट्फाश्टील करेंगे मतलब इसुस्यों प्रोट्फ्र 29 श्युफ्थ 25 प्रभी करेंगे एंड प्यूरी फिकेशन करेंगे मतलब करेंगे इसमें भी जो भी यहां पर पो यहां पर है तेरेशल के दर चाहिए का प्यूरिफिकेशल कि सुन के दजा प्यूरिफ फॉ में मिल घ डिन तो क्लंप आप जाएगा मतलब जो इसे से आपस में बिल जाएंगे और एक ट्यूमर आकार बना देंगी तो उसको बोलता है कैलास देन आप क्या करेंगे उसको एक करेंगे और फिर आप कुछ समय के बाद देखेंगे कि उसमें प्लांट का रिजनरेशन होने लगा मतलब एक पत्ती से आपने इतनी सारी प्रोसेस करके फिर से एक प्लांट बना दिया तो कौन कहता है कि पत्तियों से या सीड़ से या मतलब पत्तियों से प्लांट को नहीं हो सब्सकरण और हैंड इस्यात्यों सब्सक्राइब करते हैं जैसे आप यह परकार चार्स परकार कि सब्सक्राइब करें इसे नियुक्लेस के शायत проблем सकते हैं जो प्रोट dominated होता है कि है मतलब किया होता है संकरन श्रहिंट परकार से यह रहेगा उसके कुछ होगी वहाँ पे ठीक है तो आपको वीडियो समझ में आओगा अगर वीडियो आपको समझ में आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए एंड कमेंट करके हमको जुरूर बताएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा थैंक यू फर वाचिंग दा वीडियो में अप्ली के सब्सक्राइब मैं चैनल एंड प्रमोट मैं चैनल ओके